छठ पूजा हिंदुओं का महान पर्व होता है। छठ पूजा के सभी बिहारवासी पूजा को लेकर काफ़ी उत्साहित दिखे। छठ सिर्फ एक पर्व नहीं नहीं छठ सिर्फ एक पर्व ही नहीं बल्कि महापर्व है जो पूरे चार दिन तक चलता है। नहाए खाए से इसकी शुरुआत होती है जो डूबते हुए और उगते हुए सूर्य को अर्घ्य देकर समाप्त होती है। छठ पूजा का उद्देश्य जानकर आप खुशी से झूम उठेंगे। छठ पूजा सूर्य प्राकृतिक जल, वायु और उनकी बहन छठी मैया को समर्पित है, ताकि उन्हें पृथ्वी पर जीवन की देवताओं को बहाल करने के लिए धन्यवाद। सर्व कामना पूर्ति हेतु किया जाता है छठ पर्व महापर्व। छठ पूजा व्रत के नियम बहुत ही कठोर होते हैं। ऐसे में इस दिन घर की साफ सफाई किया जाता है और सात्विक भोजन बनाया जाता है। लहसुन और प्याज का प्रयोग करने से बचा जाता है कि इस पर्व में तामसिक भोजन का भी प्रयोग नहीं किया जाता है। छठ का प्रसाद केवल उन्हीं लोगों द्वारा बनाया जाता है जिन्होंने यह व्रत का अनुष्ठान किया है या व्रत कर रही है। छठ माता की उत्पत्ति कैसे हुई और कैसे लोग मनाना शुरू किए। छठ देवी को सूर्य की बहन बताया जाता है, लेकिन छठ व्रत कथा के अनुसार छठ देवी ईश्वर की पुत्री देवसेना बताई गई है। देवसेना अपने परिचय में कहती है कि वह प्रकृति के मूल प्रकृति के छठवें अंश से उत्पन्न हुई है। यही कारण है कि मुझे षष्ठी कहा जाता है। लोग इन्हें पूजा करने से अनेक मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इस कारण से इस छठ व्रत को किया जाता है। बिहार में काफ़ी धूमधाम से ये पर्व को मनाया जाता है।